नमस्कार साथियों, राजकीय संग्रहालय मथुरा में आपका स्वागत एवं अभिनंदन। ऑब्जेक्ट ऑफ the week की जो श्रृंखला मथुरा संग्रहालय द्वारा प्रारंभ की गई, मैं आशा कर रहा हूं कि आप सभी को पसंद आ रही होगी और इससे आपका ज्ञान अर्जन भी हो रहा होगा। इस श्रृंखला में हम अभी तक दो कृतियां आपके समक्ष प्रस्तुत कर चुके हैं और आज इसी श्रृंखला में तीसरी कृति आपके समक्ष प्रदर्शित करने जा रहे हैं। यह कृति जैन आयागपट्ट के रूप में हमारे संग्रहालय में संग्रहित है। इस कृति पर बात करने से पूर्व हम आपसे सबसे पहले चर्चा करेंगे कि जैन आयागपट्ट होते क्या थे। जैन धर्म से संबंधित पुरातात्विक साक्ष्यों के रूप में प्राप्त आयागपट्टों को विशेष रूप से धार्मिक महत्व का स्वीकार किया गया है। जैन आयागपट्ट वह वर्गाकार या आयताकार शिला पट्ट हैं जिन्हें संभवतः स्तूप के बाहर धार्मिक दृष्टि से पूजा हेतु स्थापित किया जाता था। अभी तक जो भी आयागपट्ट ज्ञात या प्राप्त हुए हैं वह मथुरा के कंकाली टीला नामक स्थान के हैं। कंकाली टीला से प्राप्त एक तोरण खंड जिस पर आयागपट्ट उत्कीर्ण है और उपासक उस पर माला चढ़ा रहे हैं। इसके अलावा एक अन्य आयागपट्ट जिस पर अंकित है कि सेनादिक द्वारा इसकी स्थापना अरहत पूजा के लिए की गई थी। इसी प्रकार के साक्ष्यों के आधार पर कहा जाता है कि जो आयागपट्ट थे उनका महत्वपूर्ण उपयोग पूजा के लिए ही था, उनका वास्तुगत पृथक रूप से कोई अन्य महत्व नहीं था। अब हम आज की इस तृतीय प्रस्तुति की ओर ध्यान देते हैं। यह आयागपट्ट जय चैत्य आयागपट्ट या स्तूप आयागपट्ट के रूप में जैन स्थापत्य कला का एक महत्वपूर्ण साक्ष्य है जो कि मथुरा संग्रहालय में वर्तमान में संग्रहित है। इस आयागपट्ट पर अगर हम ध्यान दें तो एक विशाल स्तूप उत्कीर्ण है।
इस इसी कारण से संभवतः इसे चैत्यपट या स्तूपपट की संज्ञा दी गई है। इस स्तूप को रेलिंग और सुसज्जित तोरण द्वार से युक्त दिखाया गया है। तोरण द्वार की तरफ अगर हम ध्यान दें तो तोरण द्वार की ओर आने वाली जो सीढ़ियां हैं वह भी रेलिंग युक्त हैं। इन सीढ़ियों को ध्यान से अगर हम देखें तो यह सात सीढ़ियां हैं, अर्थात सात सोपान युक्त सीढ़ियां हैं, जिसमें दोनों तरफ रेलिंग अंकित है। इस सीढ़ी के दोनों ओर नीचे की तरफ ध्यान अगर हम दें तो दो चैत्य कोष्ठ बने हुए हैं, जिसमें खड़ी मानवाकृतियां अंकित हैं जो वर्तमान में खंडित हो गई हैं। इन कृतियों को ध्यान से देखें तो दाएं ओर की कृति मनुष्य अर्थात पुरुष कृति है और बाईं ओर की कृति को एक स्त्री कृति के रूप में पहचाना जाता है। अब हम तोरण द्वार के ऊपरी हिस्से में चलते हैं, अर्थात स्तूप के दोनों ओर ध्यान दें तो दोनों ही ओर किनारे पर दो स्तंभों का अंकन हुआ है। यह स्तंभ पर अगर गौर से देखें तो दाईं ओर का जो स्तंभ है वह चक्र शीर्ष युक्त है और बाईं ओर का जो स्तंभ है वह सिंह शीर्ष युक्त है। सिंह स्तंभ और चक्र स्तंभ के बीच जो स्तूप बना है उस स्तूप के दोनों ओर तीन उपासक एवं उपासिकाओं की आकृतियां अंकित हैं। हम पहले नीचे से ऊपर की ओर बात करेंगे तो सबसे पहले नीचे देखा जाए दोनों ओर दो स्त्री आकृतियां अंकित हैं, जिनकी पहचान नर्तकियों के रूप में विद्वान करते हैं। नर्तकियों के थोड़ा सा ऊपर अगर हम चलें तो सुपर्ण गंधर्व अंकित हैं, जिन्हें ध्यान से देखें तो उनमें एक पूंछ का भी अंकन देख सकते हैं और उनके पंजे, जो पक्षियों के पंजे होते हैं उस तरीके के पंजे उनके देख सकते हैं। यह दोनों गंधर्व मूर्ति शिल्प की दृष्टि से महत्वपूर्ण है और इनको भी उपासक की संज्ञा दी गई है। इनका ध्यान दें तो दाईं तरफ वाले गंधर्व के हाथ में हमें एक पुष्पगुच्छ दिखाई देगा और बाईं तरफ वाले गंधर्व के हाथ में एक सुंदर माला दिखाई देगी। अब हम स्तूप के ऊपरी हिस्से में आते हैं। दोनों ओर किनारे पर दो नग्न मानवाकृतियां बनी हुई हैं जो कि उड़ती हुई अवस्था में दिखाई दे रही हैं। इन नग्न मानवाकृतियों को विद्वान मुनियों के प्रतिनिधित्व के रूप में स्वीकार करते हैं। इन आकृतियों को थोड़ा ध्यान से अगर हम देखते हैं तो इनके बाएं हाथ में आपको एक वस्त्र, दोनों ही आकृतियों में एक वस्त्र का अंकन और बाएं हाथ में ही एक जल पात्र अर्थात कमंडल देखने को मिलता है। यह दोनों आकृतियां दाएं हाथ से अगर आप देखें तो दायां हाथ स्तूप को नमन कर रहा है। इस प्रकार इन दोनों ही आकृतियों का अंकन इसको धार्मिक महत्व देता है। अब हम स्तूप के ऊपरी शीर्ष भाग पे आते हैं, जहां पर हर्मिका और यष्टि युक्त एक सुंदर छत्र बना हुआ है। स्तूप के ऊपर वेदिका युक्त छत्र की स्थापना उसके धार्मिक महत्व की दृष्टि से बौद्ध स्थापत्य में भी की जाती थी। इस इस आयागपट्ट पर छत्र वाले हिस्से में ध्यान दें तो दोनों ओर सुंदर भारी पुष्पमालाओं का अंकन हुआ है। अब इन अंकनों के बाद हम इस आयागपट्ट के सबसे महत्वपूर्ण हिस्से पर आते हैं, जो कि लेख के रूप में प्राप्त हुआ है। अगर स्तूप के अंड भाग पर ध्यान दें तो ऊपर की ओर छह पंक्तियों में ब्राह्मी लिपि में आपको लेख अंकित दिखाई देगा। इस लेख में देखा जाए तो जो ब्राह्मी लिपि का अंकन हुआ है बहुत ही सुंदर और अच्छे तरीके से हुआ है। इस लेख के अनुवाद से ज्ञात होता है कि बसु नाम की एक गणिका ने, जो कि गणिका लवण शोभिका की पुत्री एवं अरहतों की शिष्या थी, द्वारा एक जैन मंदिर, आयाग सभा, एक प्याऊ एवं एक शिलापट्ट को स्थापित किया गया था। अतः अगर हम यह कहते हैं कि इस यह जो चैत्यपट्ट है या स्तूपट्ट है, यह उसी दान का एक हिस्सा था तो अतिशयोक्ति नहीं होगी।
इन सभी साक्ष्यों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि इस आयागपट्ट पर जो स्तूप अंकित है, संभवतः वह मथुरा के तत्कालीन वास्तविक जैन स्तूप की प्रतिकृति ही है। कंकाली टीले से जो भी आयागपट्ट अभी तक प्राप्त हुए हैं, उस दृष्टि से यहाँ उल्लेखनीय है कि वर्तमान में यह आयागपट्ट मथुरा के अलावा राज्य संग्रहालय लखनऊ, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली एवं इंडियन museum कलकत्ता में संग्रहित हैं। इस प्रकार ये तीसरी कृति आपके ज्ञानार्जन के लिए आज प्रस्तुत हुई है और मैं आशा करता हूं कि जो हमारी ऑब्जेक्ट ऑफ the week की सीरीज ऑनलाइन माध्यम से आपके समक्ष आ रही है, उसमें यह तीसरी प्रस्तुति आपके ज्ञानार्जन को बढ़ाएगी और आगे भी हम इसी तरह आपके ज्ञानार्जन के लिए इस सीरीज के अंतर्गत विभिन्न कलाकृतियों को प्रदर्शित करते रहेंगे। धन्यवाद। धन्यवाद।